हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके जुड़ चुका हूं। वो है 12th SP एक महीने में सर कैसे हैंडल करें और कैसे हम 95 प्लस मार्क्स लेके आ सकते हैं अगर हमने सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ाई की, सब कुछ समझ के अगर किया तो बहुत ही बढ़िया आपका रिजल्ट बन जाएगा। यस दोस्तों, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं ये लेक्चर, आप देख रहे हो 19 जनवरी को, और आपके पास एक महीने से ज्यादा समय है अगर आपके पेपर ऑन टाइम होते हैं तो। जैसे 4 मार्च से अगर आपके पेपर चालू होते हैं तो बिलीव मी, जो मैं आपको स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं सर, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप बताओगे क्या, 8 मार्क्स का जो क्वेश्चन है कहां से आएगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। पूरा वीडियो शांति से सुनिए और जितने भी आपके फ्रेंड्स है जिनका SP है उनको ये जरूर शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। और साथ में ही एक इंपॉर्टेंट बात, अपना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूले और एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर ले सर, क्योंकि वहां पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिल रहे हैं और ये बेनिफिट आप मिस मत करना। वो नोट्स हो, Important Question के वीडियो हो, या सारी बातें अपने एप्लीकेशन में अपलोड हो रही है, कैसे क्या वो कोड यूज करना है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एनीवेज चलो आज आते मुद्दे पे सर कि हम लोग 12th SP में सर कहां से शुरुआत करें यही नहीं समझ रहा है। प्रॉब्लम ये है एक्चुअली SP का कि कुछ बच्चों ने SP शुरू ही नहीं किया, शुरू किया तो रैंडमली कहीं से उन्होंने चालू किया, फिर बोर हुआ, फिर छोड़ दिया, और अब सिचुएशन बहुत ज्यादा पैनिक हुए जा रही है क्योंकि अकाउंट्स पढ़ना ही है, इकोनॉमिक्स करना ही है, OCM में लगे ही हुए हैं, अब तक लैंग्वेजेस को देखा नहीं है तो उधर भी एक टेंशन आ रहा है और SP साइड में पड़ा हुआ है। बट बिलीव मी, ये लेक्चर सुनने के बाद आपका बहुत ज्यादा टेंशन रिलीज हो जाएगा, आप रिलीफ फील करोगे। सर कैसे? आपको जो दिख रहा है सर, मैं अब जो इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करने वाला हूं, अगले कुछ मिनटों तक सिर्फ सुनने का और अपने एक महीने का प्लान बनाने का सर, राइट। और वह सब चीजें बताऊंगा, उसको अगर आपने फॉलो किया, ये मेरे रेगुलर बैच के बच्चे भी देख रहे होंगे, क्रैश बैच के बच्चे भी देख रहे होंगे और ऑल ओवर महाराष्ट्र जो बच्चों का 12वीं कॉमर्स में इसमें सब बच्चे देख रहे होंगे, तो प्लीज सुनिए, सबके लिए एप्लीकेबल है सर। अब थोड़ा स्ट्रेटेजिकली अगर बात करूं, मैं आपको पेपर का पैटर्न भी बताऊंगा कि कैस, किस हिसाब से हमें जाना है। मैं ये भी बताऊंगा कि उस पर्टिकुलर चैप्टर के फ्री में वीडियो यूट्यूब पे कहां पे अवेलेबल है या एप्लीकेशन में कहां पे, सिर्फ ध्यान से सुनना। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोग शुरुआत करते हो पढ़ना चैप्टर नंबर 1 से, फिर 2 पे जाते हो, फिर 3 और 4 पे जाते जाते तुम्हें रियलाइज होता है कि SP का ही डोक्यात जात नहीं आता आणि अब मेरी लगना चालू हो गया है, अब तो कुछ भगवान ही बताए। बेटा एक चीज बताओ, सबसे इजीएस्ट चैप्टर है, सिर्फ तुम्हें समझ के करना है। इसके लेक्चर्स मैंने लिंक दे दिया है पहले चैप्टर का पूरा, एक बार देखो और समझो तो तुरंत याद रह जाएगा। तुम बिना समझे रट रहे हो। 3, 4 और 5 ये जो चैप्टर है ना कब करने में बताऊंगा, लेकिन ये टोटल लीगल प्रोविजन के बेस पे चैप्टर है सर, जिसमें लीगल एक्ट के जो मतलब लॉ की जो लैंग्वेज है वो आई हुई है, तो आप अपने मन से तो नहीं फेंक सकते। मतलब sir general meeting, annual general meeting लेना है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग लेना है, बोर्ड मीटिंग लेना है, ये आपको पहले समझना पड़ेगा, राइट। आप सीधा रट नहीं सकते। और ये समझा के देने के लिए चैप्टर नंबर 4, 5 बेटा 3, 4 और 5 अगर मैं टारगेट रखता हूं, कितने दिन सर? 10 डेज, <clears throat> 30 दिन में से 10 दिन, और इसको मैंने 4 दिन पकड़ लिए, तो 14 डेज मतलब 15 दिन में पकड़ो। ये 5 चैप्टर को मैं देना चाहूंगा मालिक, क्योंकि विदाउट ऑप्शन अगर आप ये मार्क्स देखोगे तो कितने मार्क्स हो रहे हैं सर? करीब करीब 40 के ऊपर, मतलब आपका आधा पेपर 80 मार्क्स का इन पहले 5 चैप्टर्स में से आता है। और ये पहले 5 चैप्टर अगर आपने समझ के नहीं पढ़े तो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड विषय हो जाता है सर। और इन पहले 5 चैप्टर में से ऑलरेडी मैंने आपको चैप्टर नंबर 3 और 4 के मेरे लाइव बैचेस के वीडियो एप्लीकेशन में प्रोवाइड कर दिए हैं, कैसे देखने वो भी बताया हुआ है, नहीं पता तो वापस डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो देखना सर। तो ये अगर आप खत्म कर देते हो अगले 15 दिन क्या करना है, रोज 2 घंटे सिर्फ SP को दो, आप 2 आवर्स निकालो कैसे भी। मेरे पहले लेक्चर्स देखो, उसके बाद अपना सेल्फ स्टडी चालू करो, पढ़ना चालू करो। जैसे आप पहले लेक्चर देखोगे आपका कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग एकदम क्लियर हो जाएगा, आपके सारे कंसेप्ट, और फिर आपको सारी चीजें दिमाग में याद रहेंगी। पेपर पैटर्न पे मैं आता हूं, लेकिन पहले समझो। तो ये 5 चैप्टर करने के लिए आपको जरूर किसी की हेल्प लगेगी, और वो ऐसे कि अगर समझा तो फिर डायरेक्ट फाइनल। और मैंने ये जो फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर आपको ओपन करके दिए ना, उधर तो आपको आपके मेरे साथ ही वो लर्न हो जाएंगे। अब क्या चाहिए, अगर आपको कोई 40 मार्क्स गारंटीड बोल रहा है कि 50 तक का पेपर तेरा क्लियर हो जाता है, 15 डेज में सिर्फ 2 घंटे आराम से दिया विथ लर्निंग होता है सर। समझ रहा है? यस और नो मालिक? अब मैं तुमको जो बताने जा रहा हूं सर, चैप्टर 9 पे मेरे 2 लेक्चर रिवीजन के आ चुके हैं। एक तो रिसेंट मैंने पोस्ट किया डिपॉजिटरी सिस्टम पे, वो अगर देखोगे मिनिमम 7 मार्क्स का कंपलसरी जो पेपर में आने वाला है वो चीज आपका खत्म हो जाता है। सिर्फ 2 घंटे देना, एक दिन में चैप्टर खत्म है। चैप्टर नंबर 10 9 मार्क्स का, इस पे भी मेरे जो आपको प्लेलिस्ट दिया है डिस्क्रिप्शन में वो देखना, मिनिमम 9 मैक्सिमम 13, ये 2 चैप्टर आपके डन हो जाते हैं सर। और चैप्टर नंबर 11 12 कंट्रोल में आ सकते हैं ऐसे चैप्टर है, दोनों का वेटेज मिला के 10 मार्क्स है सर। तो ये 4 चैप्टर अपनी जगह पे। तो अगर, अब, अगर अब तुम तुम्हारे सब्जेक्ट की तरफ देखते हो तो देखो कितनी हेल्प हो रही है। पहले पांच चैप्टर आपको मैंने कहा कि अच्छे से करने हैं, कैसे करने हैं, दो घंटा ईच डे, फोर्टीन डेज लगे तो भी चलेगा, लेकिन फिफ्टी परसेंट का वेटेज आने वाला है। क्या क्वेश्चंस आएंगे सर, पूरा लेक्चर देखो, सब बातें समझेगी, एकदम घाई मत करो सर कि नहीं नहीं नहीं, अगर तुमको पूरा हंड्रेड परसेंट कंट्रोल चाहिए तो एकदम सिस्टमैटिक पूरा वीडियो देखने का। पहले चैप्टर्स को समझो, कितने सर, बारह चैप्टर है, पहले पांच कहां से करने कैसे करने बता दिया। अब तुमको अगर नाइंटी फाइव प्लस चाहिए तो एक बार वीडियो देखने के समझ जाएगा सब चीजें, राइट। ओके, स्टोर सेक्शन में जाओ, वहां पे अच्छा वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है कैसे वॉच करना है। दूसरा सर और मैडम, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व बहुत ही इजी चैप्टर है लर्निंग के लिए। आपको ये चार चैप्टर अगेन सर पच्चीस से तीस मार्क का अगर वेटेज यहां पे है, राइट, थर्टी मार्क्स के करीब अगर वेटेज यहां पे है, विद ऑप्शन भी पकड़ा तो थर्टी प्लस जाता है, तो मालिक ये लर्न करने में आसान है compare to first five chapter. I repeat, तो स्ट्रैटेजी में पहले अगर आपको पहले पांच चैप्टर नहीं करने तो नौ से लेके बारह ये चार चैप्टर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि वेटेज तो उतना ही है करीब करीब पच्चीस से तीस मार्क विदाउट ऑप्शन, और विद ऑप्शन की बात करूं तो तीस के ऊपर ही जा रहा है। तो क्यों ना हम ये पांच चैप-, चार चैप्टर अच्छे से करें, क्योंकि पहले पांच में दिक्कत आ रही है ना, इसमें नहीं आएगी, राइट, एकदम गारंटेड। मतलब गिन के, मतलब तुमको क्या बताऊं, तुम उसे पढ़ना और मेरे लेक्चर्स देखना शुरू करो, तुमको खुद कॉन्फिडेंस आएगा। सर बचे हुए तीन चैप्टर क्या, क्वेश्चन नंबर सेवन फिक्स है। अब देखो मैं थोड़ा पेपर पैटर्न पे आता हूं आपके, आपका क्वेश्चन नंबर सेवन ये पूरा का पूरा क्वेश्चन कहां से आ रहा है सर, Letters में से, चैप्टर नंबर सिक्स सेवन और एट। और Letters बहुत ही ज्यादा सिंपल है और आपको पांच मार्क्स के लिए एक लेटर आता है, एनी टू, मतलब आपको तीन में से कोई तो दो लेटर लिखने हैं, राइट, कोई भी दो लेटर लिखने हैं, आपको दस मार्क्स आपके सिक्योर हो जाएंगे। तो वहां पे डरने की जरूरत ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन का टेंशन हटा दो सर, अब पेपर पैटर्न पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का टेंशन हटा दो सर, तो अब मेरे बीस मार्क्स मेरे ऑब्जेक्टिव के जो आप भी उस पे बिलीव करोगे कि आ सकते हैं, और आपके क्वेश्चन पेपर में सर क्वेश्चन नंबर सेवन टेन मार्क्स, तो टोटल मेरे तीस मार्क की पढ़ाई तो एकदम आराम से होती है। मैंने पहले पांच चैप्टर भी नहीं पढ़े, मैंने नौ दस ग्यारह बारह ये चार चैप्टर भी नहीं पढ़े, लेकिन पढ़ना जरूरी ताकि लेटर का लैंग्वेज बनेगा। बट एनीवेज सिक्स सेवन एट अगर कर रहा हूं तो मेरे ये चैप्टर्स, और अब तक तो आपने कुछ ना कुछ पढ़ा रहेगा, ऑब्जेक्टिव मुझे आएगा नहीं तो मेरे आगे पीछे वाले को आएगा, राइट। लेकिन तुमको ही आना चाहिए, तुमने लोगों की हेल्प करनी चाहिए, ऐसा अपना स्टूडेंट पढ़ के जाएगा। एनीवेज तीस मार्क्स का पेपर डन, क्या बात कर रहे हैं सर।
अब तुमको और एक बात बताओ सीक्रेट, कभी टेंशन आया ना बेटा कभी तुमको, तो अपने मैथ्स वाले दोस्त को फोन जरूर कर लेना, तो तुमको रिलीफ होगा कि भाई एसपी लेके हमने बहुत अच्छा काम किया है। और लिटरली मिल सकता है 95 90 मिल सकता है आराम से, अभी भी पढ़ाई चालू करो तो डेफिनेटली मिल सकता है। मैथ्स वाले को सिर्फ एक फोन करने का, जिसने मैथ्स लिया ना मजे लो, बोलने का हेलो, बोले बोले भाई हेलो, और बोला भाई क्या चल रहा है मैथ्स में, बोलेगा भाई लगे पड़े करके, क्योंकि मैथ्स वन मैथ्स टू इतने सारे चैप्टर है और फॉर्मूला अगर नहीं आया तो डायरेक्ट जीरो है, तुमको तो हर एक चीज लिखने के मार्क्स मिल रहे हैं। तो खुशी मनाइए, एसपी लिया है आपने और कंट्रोल होने वाला है भाई। एसपी ऐसे नहीं कि आप आउट ऑफ द कंट्रोल चले जाओगे, ठीक है ना। और ये पूरा अगर मेरे साथ जुड़े हो दोस्तों तो तुमको कहीं पे भी मैं तकलीफ नहीं होने दूंगा, ठीक है। यस सर, तो चलो पेपर पैटर्न के आठ क्वेश्चन आते, पहले तो ये समझ लो, ढूक लो, आधे बच्चों को तो ये भी नहीं पता रहता कितने क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आठ क्वेश्चन आएंगे और सबसे इंपॉर्टेंट होता है आठवां क्वेश्चन, क्यों आठ मार्क्स के लिए एक आपको कंपलसरी अटेम्प्ट करना और यहीं पे बच जाती है। तो बेटा ये कहां से आ सकता है, नाउ पे अटेंशन दोस्तों, ये जो मैंने आपको कहा कि चैप्टर नंबर टू में से ये क्वेश्चन आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है, नहीं तो चैप्टर नंबर फोर में से क्वेश्चन आता है legal provisions of issue of debentures as per Companies Act 2013, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बेटा आठ मार्क्स के लिए। और चैप्टर नंबर टू में तो फिर मैंने बताया ही कि यहां से, तो ये दो चैप्टर के लॉन्ग आंसर बहुत अच्छे तरीके से करने के, और अगर ये आपने कर लिया तो क्वेश्चन नंबर एट का भी टेंशन खत्म। और सर अगर क्वेश्चन नंबर एट का टेंशन ही खत्म तो थर्टी एट मार्क्स तुम्हारे यहां पे हो गए। अब बचता क्या है सर, और एक चीज डिस्टिंग्विश सर थर्टी एट खत्म, बारह मार्क्स, तो थर्टी एट में बारह ऐड करो तो कितने होते हैं पचास मार्क्स। और ये पूरे के पूरे दोनों, मतलब मैंने जो वीडियो बताया है वही से डिस्टिंग्विश आने वाला है, गारंटीड। वो मेरे दो वीडियो देख लो सर, कहां पे मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में देख लेना, ठीक है, और अपने एप्लीकेशन में भी है। वो दो वीडियो अगर आपने देख लिए सर, ये distinguish conceptual understanding class में लर्निंग विषय एकदम खत्म, तो पचास मार्क का पेपर आपका डन हो गया सर। टेंशन लेने की बात नहीं दोस्तों, मैं ट्राई करने वाला हूं कि आंसर इन ब्रीफ, मतलब ये चैप्टर नंबर अगेन आपको नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व से यहाँ पे एक दो क्वेश्चन मिलेंगे, चार मार्क्स का एक क्वेश्चन है, एनी टू लिखने के है सर आपको, तो आठ मार्क्स का एक क्वेश्चन इजीली आप मैनेज कर सकते हो अगर आपने नौ, दस, ग्यारह, बारह अच्छे से किया हुआ है, राइट सर। ओके, स्टडी, ये केस स्टडी बेस्ड जो क्वेश्चन है, तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आता है सर, एनी टू आपको अटेम्प्ट करने, छह मार्क्स का सवाल है। इस पे फोकस करो क्योंकि हम बहुत बार जब प्लेन रीडिंग करते हैं तो क्या होता है कि ये क्वेश्चन छूट जाता है, उसको हम देखते ही नहीं। मैं ट्राई करूंगा जैसे मुझे वक्त मिले मैं इस पे एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बनाऊं जो Important Question है केस स्टडी बेस्ड। बट डेटा अभी सवाल देखो ना, पहले इस चीज को आप सोचो जरा कि आपने अपने पेपर का 50 मार्क्स का पोर्शन कंप्लीट कर लिया, 20 मार्क के ऑब्जेक्टिव स्ट्रेटेजिकली, सातवां क्वेश्चन 10 मार्क के लेटर्स 30 हो गए, 8 मार्क्स का बड़ा क्वेश्चन मैंने बता दिया कि फर्स्ट 2 जो चैप्टर है उसमें से सेकंड और फोर्थ चैप्टर का वो जो सवाल है, क्या legal provision for issue of debenture as per companies act 2013, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, वो अच्छे से करना, मतलब चैप्टर नंबर 4 ही अच्छे से कर लेना करके, राइट। तो यहां से आठवें मार्क्स का क्वेश्चन का टेंशन डन, तो 38, और डिस्टिंग्विश तो मैंने ही आपको बना के दिया है, तो 12 मार्क्स का टेंशन एकदम खत्म। आपको जब 2 घंटे मैंने दिया है सर, वैसे भी आपने पढ़ा उसमें, चलो आपको लगता है कि क्वेश्चन 4 का आज मेरे को पढ़ाई करने का है, डिस्टिंग्विश, मेरे वीडियोस देख लो, दो ढाई तीन घंटे में आपका सब एकदम गारंटीड टेंशन एकदम खत्म। समझ रहा है क्या मालिक? और उसमें मैंने वो क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं जो आपको लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने जो मॉडल क्वेश्चन पेपर निकाला था आपका, राइट, मतलब उसमें जो आपको कुछ आंसर प्रोवाइड किए थे क्वेश्चन बैंक के, उसमें से डिस्कस किया हुआ है। एनीवेज सर, अब बच क्या जाता है सर, क्वेश्चन नंबर 2, 3 और 5। सर वो तो क्या एक्सप्लेन द फॉलोइंग टर्म्स, छोटे छोटे क्वेश्चन है जिसपे हम ट्राई करेंगे वीडियो बनाए, 8 मार्क्स का सवाल आता है। केस स्टडी मैंने ऑलरेडी आपको बताया और आंसर इन ब्रीफ 8 रह जाते हैं सर। तो ऐसे अगर आप देखोगे जस्टिफाई द फॉलोइंग और ये 8 मार्क्स का सवाल रहता है, तो ये भी सिंपल है, 4 मार्क्स के लिए एक आता है करके। अगेन आपको 4-4 मार्क्स के सवाल में दिक्कत नहीं आएगी ज्यादा, राइट, वो हो जाएगा। सब स्ट्रेटेजी क्या है सर, एकदम सिंपल बेटा, 8 क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में टेंशन नहीं, सातवें क्वेश्चन में टेंशन नहीं, आठवां क्वेश्चन बता दिया कहां से आएगा, चौथा क्वेश्चन बता दिया डिस्टिंग्विश कर लो, 50% पेपर में वो आंसर अपने को आ रहा है। और वो 4 4 3 3 मार्क्स के 2 2 मार्क्स के सवाल है, जो मैंने स्ट्रेटेजी दी उस हिसाब से आपने पढ़ा, 9 10 11 12 अच्छे से करो, मेरे लेक्चर्स देखो, लर्न जल्दी होते हैं। पहले 5 बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल चैप्टर है, उसके लिए प्रॉपर दिमाग लगा के शांति से पढ़ने का सर। 2 आवर्स ईच डे अगर आप देते हो मॉर्निंग में, और जब आपके आराम, जब आप शांति से बैठो ना तब पढ़ो। एसपीए सब्जेक्ट घाई घाई में नहीं होता, पेन पेंसिल लेके बैठो सर। क्या कर रहे हो शॉर्ट में जो आप पढ़ रहे हो ना, बहुत बार मुझे पता है कि कोविड की वजह से आपका लर्निंग कैपेसिटी थोड़ा कम हो गया है, तो नोटबुक लेके बैठो, जो आप लर्न कर रहे हो उसके चार्ट वार्ट बनाओ। जब मैंने मेरा लेक्चर्स देखोगे, लाइव लेक्चर्स में मैंने चार्ट्स बनाए कुछ, आपको समझेगा, चार्ट्स बना के पढ़ाई करो। तो आप पढ़ रहे हो, लिख रहे हो तो ज्यादा दिमाग में रहेगा। सिर्फ रीड मत करो, क्योंकि जब रीड करते हो ना आप इजीली डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो, यस और नो। तो पढ़ाई करते वक्त थोड़ा ना राइटिंग का भी प्रैक्टिस करो सर। हर चीज आसान है, हर चीज हो जाएगी और आप 95 प्लस आराम से लेके आ सकते हो सर। एक महीना बहुत ही बड़ा टाइम होता है, हाँ, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा बहुत सीरियस होना पड़ेगा। यस और नो दोस्तों। अगर आप लोगों को लगता है सर कि मेरा जो स्टोर सेक्शन है वहां पे जाके एक बार प्राइस तो चेक करो, आपको लगता है सर कि वैसे हम प्री रिकॉर्डेड लेक्चर देखना चाहते हैं पूरा का पूरा बैच, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो ले लो, उसमें आपका टेस्ट सीरीज भी हो रहा है।
यस और नो? मतलब आपने अगर कोर्स परचेस किया तो उस बार हमारी टीम आपसे कम्युनिकेट करेंगे और सारा आपको स्ट्रेटेजी इंडिविजुअल बेसिस पे देंगे, तो वो भी आप अपना सकते हो। तो मालिक ये रिक्वेस्ट है, प्लान को पहले समझो धीरे धीरे करके। सर शुरुआत कहां से करनी है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा बेटा चैप्टर नंबर 9, 10, 11, 12 पहले उसको उड़ाओ, फिर आप 6, 7, 8 के Letters को देख सकते हो। जैसे आपका 6 से लेके 12 चैप्टर हुआ अलग कॉन्फिडेंस आएगा। चैप्टर 1 का मैंने ऑलरेडी अब भी टेलीग्राम में लिंक, Play store का जो अपना प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो शेयर किया है, 1 पूरा देख लो वहां पे, तो आपको एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा कि SP है क्या। 2 के भी कुछ एडीआर जीडीआर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उसके वीडियो मैंने अपलोड किए, सारा ज्ञान आपको मिलेगा। सर एक चीज करनी है, सिर्फ रिक्वेस्ट है, शिद्दत से चीजें लेके बैठो, लैपटॉप पे देखो, कहीं पे भी देखो, अपने सारे दोस्तों को आप भेज दो, और SP में 95 प्लस मेरे को चाहिए, मतलब चाहिए, और आ जाएगा सर। 95 प्लस के नीचे आना ही नहीं चाहिए, क्योंकि एकदम सिंपल और सॉर्टेड है। और भी कुछ चीजें लेके आऊंगा, लेकिन 1 मंथ में 95 प्लस आ सकता है, ये मैंने आपको बता दिया। और दोस्तों again on lighter note sir, maths वाले बच्चों को पूछने का क्या लगी पड़ी है जिंदगी में, तुम लोग बहुत ही अच्छे स्टेज पे हो, अभी भी चालू कर रहे हो तो भी होगा। और मेरे क्रैश बैच और रेगुलर बैच वाले बच्चों, तुमने अगर चालू कर दिया तो कहना ही क्या है, हम तो वहां पे फाड़ी दे रहे हैं, राइट सर। तो thank you so much दोस्तों, अच्छे से पढ़ो, और भी कुछ स्ट्रैटेजी वीडियो आपके लिए आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।